Good morning students, welcome to Sagar English classes. Sagar English classes में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग Grammar section में एक एग्ज़ाम पेपर को सॉल्व करेंगे, जो कि पर्सनली केवल Grammar section के लिए ही है और इसमें प्रोज, पोइट्री या सप्लीमेंट्री का कोई जिक्र नहीं है। इसमें आप सिर्फ Grammar के बारे में सीखेंगे कि किस प्रकार से हम Grammar के सेक्शन को या Grammar के पोर्शन को एग्ज़ाम में सॉल्व कर सकते हैं। चलिए देखते हैं किस क्लास के लिए है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हमारा क्लास एलेवेंथ के लिए है। सब्जेक्ट भी आपका पड़ा हुआ है, सब्जेक्ट इंग्लिश है। अब आपको जो फर्स्ट क्वेश्चन मिलेगा एग्ज़ाम पेपर में, वो सबसे पहला क्वेश्चन सेम ऐसा ही आपको पेपर में मिलेगा जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है कि read the following passage carefully and answer the questions given below. यानी जो ये पैसेज लिखा गया है इतना पूरा, इस पैसेज को पहले केयरफुली आपको रीड करना है, पढ़ना है, और उसके बाद जो उसके पैसेज के नीचे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे यहाँ पे ये क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, है ना, इन क्वेश्चंस के आपको जो है आंसर इसी पैसेज को पढ़ करके ही देना है। तो पहले हम इस पैसेज को पढ़ लेते हैं, अन्यथा हम इस, अ, पैसेज के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चंस के हम आंसर नहीं दे पाएंगे, है ना। तो पहले इस क्वेश्चन को रीड करना कंपलसरी है, पहले इसको रीड करते हैं। क्या देखिए, बुक्स इनलाइटन अस, किताबें हमको ज्ञानवान बनाती हैं, चीयर अस, हमको प्रसन्न रखती हैं, एंड इनकरेज अस, और हमको प्रोत्साहित करती हैं, हमारे अंदर उत्साह को बढ़ाती हैं। They make us healthy, wealthy and wise. किताबें जो है वो हमें क्या करती हैं, बनाती हैं हेल्दी मीन्स स्वस्थ, वेल्दी मीन्स धनी और वाइज मीन्स बुद्धिमान। किताबें हमको धनी, स्वस्थ और बुद्धिमान बनाती हैं। Books are our best companions, हमारी सबसे अच्छी साथी या सबसे अच्छी मित्र अगर कोई है तो कौन है, बुक्स, किताबें हैं। एज, क्योंकि they never desert अस, क्योंकि वे कभी हमें अकेला नहीं छोड़ती हैं। In our hour of need, यानी हमारी आवश्यकता के समय में, है ना, नीड मतलब आवश्यकता के, आवर मतलब तो ऐसे घंटा होता है, लेकिन यहाँ पे समय निकालेंगे कि हमारे आवश्यकता के समय में किताबें कभी हमको अकेला नहीं छोड़ती हैं, हमें हमारा साथ नहीं छोड़ती हैं। Friends may give us a cold shoulder in our adversity, यानी जो फ्रेंड्स हैं, मित्र हैं, मे गिव अस क्या कर सकते हैं, अ कोल्ड शोल्डर, यानी हमें ठुकरा सकते हैं या हमें निराश कर सकते हैं इन our adversity, हमारी विपत्ति के समय में या हमारे संकट के समय में मित्र एक बार साथ छोड़ सकता है, धोखा दे सकता है, लेकिन क्या बोला गया है? But not so the books, लेकिन कभी किताबें ऐसा नहीं कर सकती हैं। दे एम्यूज़, वे हमें मनोरंजन भी कराती हैं। इंटरटेन, हमारा जो है मनोरंजन करती हैं, हमें एम्यूज़ मतलब आनंद, आनंद प्रदान करती हैं, इंटरटेन मीन्स मनोरंजन कराना, एंड इंस्पायर अस, और हमें प्रेरित भी करती हैं। किस चीज़ के लिए? Even in our darkest hour, यहाँ तक कि हमारे बुरे से बुरे समय में भी हमारा साथ देती हैं। बुक्स कंटेन बेस्ट थॉट्स, किताबों में बेस्ट थॉट्स, अच्छे अच्छे विचार मिलते हैं, एक्सपीरियंसेस यानी अनुभव मिलते हैं। किसके? Of the noblest mind. Noblest mind का मतलब क्या है? सर्वश्रेष्ठ, है ना, सबसे अच्छे माइंड वाले मीन्स सज्जन व्यक्तियों के विचार मिलते हैं, उनके अनुभव मिलते हैं। That ever lived on the earth, जो लोग पहले कभी इस धरती पर रहे और वो सबसे श्रेष्ठ माइंड वाले थे, उनके विचार भी हमको किताबों में मिलते हैं, उनका एक्सपीरियंस भी हमें किताबों में मिलता है। तो स्टूडेंट्स, ये तो हमारा जो है पैसेज रीड हो गया है। अब इसके आगे इसमें जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उन क्वेश्चंस को हमें समझना है। क्या देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हु इनलाइटन अस, हमें ज्ञानवान कौन बनाता है या हमारे अंदर ज्ञान की वृद्धि कौन करता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपको यही पैराग्राफ में मिल गया कि बुक्स इनलाइटन अस, किताबें हमको क्या करती हैं, ज्ञानवान बनाती हैं, किताबें हमारे अंदर ज्ञान का जो है वृद्धि करती हैं, हमारे अंदर ज्ञान की वृद्धि करती हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट मिल गया कि बुक्स इनलाइटन अस, ठीक है। अब इसके बाद में हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है, what do the books make us, किताबें हमें क्या बनाती हैं। तो आपको पता है they make us healthy wealthy and wise, किताबें हमें स्वस्थ, धनी और बुद्धिमान बनाती हैं। दो क्वेश्चन का आंसर मिल गया। थर्ड क्या है, who is our best companion, हमारा सबसे अच्छा साथी कौन है। तो यहाँ पे आपने अभी पढ़ा था books are our best companion, किताबें ही हमारी सबसे अच्छी मित्र हैं या साथी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do the books contain, किताबें क्या अपने अंदर धारण करती हैं, किताबों में क्या होता है। तो आपको पता है कि books contain best thoughts and experiences of the noblest mind that ever lived on the earth, किताबें अपने अंदर उन सर्वश्रेष्ठ मस्तिष्क वाले या विचारों वाले लोगों के, उनके क्या थॉट्स थे, उनके क्या क्या एक्सपीरियंस थे, इन चीज़ों को अपने अंदर धारण करती हैं जो लोग पहले इस धरती पे रह चुके हैं। तो ये तो सारे क्वेश्चंस के आंसर हो गए। बस एक लास्ट क्वेश्चन और पूछा जा रहा है कि give a suitable title to the passage, यानी जो पैसेज आपने अभी यहाँ पे पढ़ा है पूरा, ये इस टाइटल को पढ़ने के बाद एक पैस जो है इसको एक टाइटल देना है। टाइटल का मतलब होता है शीर्षक, है ना। जैसे आप कोई भी पाठ पढ़ते हो तो पाठ का पहले नाम होता है, उसके बाद उस पाठ के बारे में आप पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने पहले पाठ को पढ़ लिया है लेकिन पाठ का नाम कहीं नहीं मिला है, तो हमको पाठ का नाम ही इसको देना है, ये क्वेश्चन कह रहा है।
तो क्वेश्चन हमने सही से पढ़ लिया है और पैसेज भी हमने अच्छे से पढ़ लिया है। अब क्या करना है, इस पैसेज को एक पार्ट का नाम दे देना है। तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या हमको देखना होता है कि स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक किस चीज़ के बारे में बात की गई है। सिंपल सी बात है कि बुक्स के बारे में बात की गई है। तो अब बुक्स को किस रूप में देखा जा रहा है, एज अ फ्रेंड, यानी एक मित्र के रूप में देखा जा रहा है। तो आपको यहाँ पे सुटेबल टाइटल क्या दे देना है, बुक्स our best friend, है ना, बुक्स our best friend या our best friend books, ऐसे भी आपको लिख लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा पैराग्राफ कंप्लीट हो चुका है, इसके सारे क्वेश्चंस भी हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या देखिए, राइट एन आर्टिकल और एस्से, या तो एक आर्टिकल लेख लिखना है या तो एक एस्से निबंध लिखना है। On any one of the following topics, निम्नलिखित टॉपिक्स में से, निम्नलिखित प्रकरणों में से किसी एक प्रकरण पर एक आपको जो है एस्से या आर्टिकल लिखना है। देखिए पहला टॉपिक क्या है, इसमें बोला जा रहा है importance of games and sports, है ना, खेलों का इम्पोर्टेंस, महत्व क्या है, इसके बारे में आपको एक एस्से या आर्टिकल लिख देना है। या पोल्यूशन प्रॉब्लम, प्रदूषण की समस्या, अगर आप ये भी नहीं कर पा रहे हैं तो अनएम्प्लॉयमेंट इन इंडिया, भारत में बेरोजगारी, है ना, भारत में बेरोजगारी जो है बहुत ज़्यादा भारत में बेरोजगारी है, एक समस्या है, तो इसके बारे में भी आपको लिखने के लिए है एस्से या आर्टिकल पूछा जा सकता है। या my favourite leader, मेरा सबसे फेवरेट या मेरा पसंदीदा या मेरा सबसे प्रिय नेता कौन है। अब नेता में आप अपने राष्ट्र के किसी भी एक लीडर का नाम जो भी आपको जो है फेवरेट हो उसके बारे में आप राइट कर सकते हैं। एनीवे मैं इन एसेज का जो है वीडियो बना चुका हूँ और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो वीडियो आप देख लेना और आराम से आपका एस्से कंप्लीट हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, उसमें आपको एस्से का जो है वीडियो मिल जाएगा। तो जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, write a letter to the district magistrate complaining against the problem of loud speaker in your area during the board exam. You are Nikhil और सोनिया। आपके बोर्ड एग्ज़ाम चल रहे हैं और उस बोर्ड एग्ज़ाम के दौरान आपके क्षेत्र में कुछ लोग लाउड स्पीकर ज़ोर ज़ोर से बजाते हैं। अब उस समस्या हो रही है क्षेत्र में पढ़ाई की, भाई लाउड स्पीकर बजेगा तो सिंपल सी बात बच्चे पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। तो उसकी समस्या के सॉल्यूशन के लिए आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम के पास एक लेटर लिखना है शिकायत करते हुए, और वो कैसे आप राइट करेंगे, आपको लास्ट में अपना नेम निखिल डालना है, लड़कियों को सोनिया राइट करना है। तो कैसे Letter Writing करेंगे इस पर भी मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा दिया जिसमें सभी प्रकार के कंप्लेंट लेटर्स मैंने समझा दिए हैं। वो वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको चेक कर लेना, वीडियो देख लेना अच्छे से, आपको सारे कंप्लेंट लेटर्स मिल जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर हम फोर्थ देख लेते हैं क्या है।
फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि do as indicated in the brackets, question number first to fourth, यानी जैसा ब्रैकेट में इंडिकेट किया जाए, जैसा निर्देश दिया जाए ब्रैकेट में, वैसा कीजिए। कहाँ से कहाँ तक? क्वेश्चन वन से लेकर के क्वेश्चन फोर तक। तो अब देखिए यहाँ पे हमारा ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, है ना, और एक हमारा क्या है, फोर्थ है, है ना, ये थर्ड है और ये फोर्थ है। तो अब इन चारों क्वेश्चंस को हमको जो है, जो भी आगे ब्रैकेट में इंडिकेट कर दिया जाएगा, जैसा इंडिकेट किया जाए, जैसा निर्देश दिया जाए, वैसा ही आपको करना है। तो पहला क्वेश्चन समझते हैं क्या, देखिए he said, उसने कहा, let us play a friendly match, हमें एक मित्रवत मैच खेलना चाहिए या हमें एक फ्रेंडली मैच खेलना चाहिए। अब ये कह रहा है change into indirect form of speech, इस सेंटेंस को डायरेक्ट में दिया गया है और इसको इनडायरेक्ट करने को बोल रहा है कि इसको इनडायरेक्ट में चेंज कीजिए। तो मैंने आपको लेट वाले सेंटेंस पढ़ाए थे कि लेट वाले सेंटेंस में क्या होता है, सजेशन होता है, प्रपोजल होता है, आर्डर होता है, एडवाइस होता है, रिक्वेस्ट होता है। तो इसमें हमारा जो है सजेशन दिया जा रहा है कि चलो यार हम लोग क्या करते हैं, मैच खेलते हैं, ये सुझाव दिया जा रहा है, सजेशन वाला सेंटेंस है। तो हमें क्या करना है, साइड की जगह पे सजेस्टेड कर लेना है, इन्वर्टेड कॉमा के प्लेस पर दैट कर लेना है और let us को they should make change कर देना है। बस बच्चा क्या, प्ले अ फ्रेंडली मैच, तो आपको ये कर देना है, सेंटेंस आपका कंप्लीट हो जाएगा। क्या बनेगा sentence, he suggested that they should play a friendly match, ये आपका इनडायरेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड क्या है, the lion was too old to kill the deer, यानी हिरन को मारने के लिए जो लायन था, शेर, अत्यधिक ओल्ड, बूढ़ा हो चुका था। अब इसमें क्या कह रहा है, remove adverb to, adverb to को आपको रिमूव करना है, जो एडवर्ब टू आया इसको आपको रिमूव करना है। तो <coughs> क्या करना है देखिए, आपको सबसे पहले सब्जेक्ट को राइट कर लेना है the lion, फिर वाज है तो वाज राइट कर लेना है। टू को जब रिमूव करते हैं तो सो बढ़ता है, फिर इसके बाद एडजेक्टिव जो ओल्ड आया है ओल्ड ही रहेगा। फिर इसके बाद जब ये कंजंक्शन वाला टू रिमूव करते हैं तो कंजंक्शन that बढ़ता है, और दैट के बाद हमको क्या करना पड़ता है, इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एक प्रोनाउन लगाना पड़ता है। तो सब्जेक्ट है लायन, यानी मैस्कुलिन जेंडर में आएगा, तो प्रोनाउन ही या सी, तो आपको पता ही लगेगा क्योंकि सी फेमिनाइन के लिए आता है। अब ये सेंटेंस पास्ट में है तो could not, और अगर प्रेजेंट में है तो can not, तो आपको पता है वाज पास्ट में आता है तो पास्ट में तो हो जाएगा could not. बचा क्या, किल द डियर, तो हो जाएगा किल द डियर. सेंटेंस कैसे बन जाएगा, the lion was so old that he could not kill the deer. ये सेंटेंस आपका ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा, रिमूव टू, है ना, एडवर्ब जो हमारी टू आ रही है इसको रिमूव कर देना है।
नेक्स्ट क्या देखिए, the peon is ringing the bell, चपरासी घंटी बजा रहा है। अब इसमें कह रहा है चेंज इनटू पैसिव वॉइस, इसका पैसिव बनाना है। तो आपको पता है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, अगर ये तीन चीज़ें हमको पता चल जाएँ तो हम क्या कर सकते हैं, किसी भी सेंटेंस का आसानी से एक्टिव से पैसिव बना सकते हैं। तो क्या करना होता है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट को पहले बनाएँगे सब्जेक्ट, तो क्या है द बेल, तो पहले द बेल लिख लेंगे। अब सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब आपको इज दी है, इज किसकी फॉर्म है, बी की फॉर्म है, तो हमको क्या लगाना है, पहले हेल्पिंग वर्ब इज और उसके बाद बी, और उसके बाद में क्या करना है, जो रिंगिंग में से I N G दिया गया है इसको यहाँ से हटा करके बी में जोड़ देना, तो बीइंग हो जाएगा। तो हो जाएगा द बेल इज बीइंग, फिर रिंग की थर्ड फॉर्म रंग, तो रंग है ना, द बेल इज बीइंग रंग। फिर उसके बाद में सेंटेंस में वर्ब कौन सी है, रिंग, रिंग की थर्ड फॉर्म रंग। और जब भी हम सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उसके पहले बाई लगा देते हैं, तो हमारा पूरा सेंटेंस हो जाएगा the bell is being rung by the peon. ठीक है, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला सेंटेंस हमारा फोर्थ क्या कह रहा है देखिए, the trains run faster than the cars. अब ये सेंटेंस आपको पता है कि जब भी कंपैरेटिव डिग्री होती है तो उसमें एडजेक्टिव में ई आर जुड़ा होता है, जैसा कि यहाँ पे फास्ट में ई आर लास्ट में जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब ये कंपैरेटिव डिग्री में है। अब कह रहा है चेंज इनटू पॉजिटिव डिग्री, यानी पॉजिटिव डिग्री में बनाना है। तो जैसे आप एक्टिव पैसिव पढ़े थे सेम वैसे ही इसमें भी आपको करना है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट। अगर अफर्मेटिव है तो नेगेटिव कर दो, नेगेटिव है तो अफर्मेटिव कर दो। तो आपको पता है सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव में है, किसमें है, अफर्मेटिव में। तो पहले ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएँगे, तो कार से लिखा पहले, तो द कार्स लिख लेंगे। फिर इसके बाद ये प्रेजेंट टेंस का वाक्य रन है ना, तो प्रेजेंट टेंस का तो डू नॉट लगाएँगे क्योंकि ये कार्स प्लूरल नंबर है, तो the cars do not run. अब इसके बाद जो हमारा इसमें एडजेक्टिव फास्ट आ रहा है, इसको हम जब डू नॉट नेगेटिव होता है तो सो और एज के बीच में एडजेक्टिव रखते हैं, अगर अफर्मेटिव होता है तो एज और एज के बीच में रखते हैं। तो क्या लिखेंगे, the cars do not run as so fast, क्या होगा, the cars do not run so fast as the trains, है ना। तो ये भी हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन हमारा जो था फोर नंबर, ये कह रहा था वन टू फोर तक आपको जैसा ब्रैकेट में इंडिकेट किया जाए वैसा करना है। तो ये तो हमने ब्रैकेट के अकॉर्डिंग समझ लीजिए। अब हमारा जो इसी के आगे फाइव नंबर आ रहा है, ये क्या कह रहा है, करेक्ट द सेंटेंसेस। ये सेंटेंस हमारे जितने भी दिए हैं दोनों, ये दोनों रॉन्ग हैं, गलत हैं, इसमें क्या मिस्टेक है आपको पता लगाना है और उनको करेक्ट करना है। क्या कह रहा है, I am suffering from fever since Monday, मैं सोमवार से क्या हूँ, बुखार से पीड़ित हूँ। तो आपको यहाँ पता है कि जब आई एन जी फॉर्म दी हो कंटिन्यूअस होता है, अब कंटिन्यूअस है तो संग में ये भी देखना है कि हमारा किसमें कंटिन्यूअस में जाएगा, प्रेजेंट का, पास्ट का, फ्यूचर का, और केवल कंटिन्यूअस है या परफेक्ट कंटिन्यूअस है। तो जब आपको समय भी संग में दिया हो, जैसे यहाँ पे सिंस मंडे दिया है ना, मैं सोमवार से बुखार से पीड़ित हूँ, जब समय भी दिया हो तो वहाँ पे सहायक क्रिया इज एम आर नहीं लगती है, वहाँ लगती है हैज़ बीन या have been. तो हमको आई के संग में क्या राइट करना होता है, have been. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I have been suffering from fever since Monday, ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। Next, you are an European, तुम एक यूरोपियन हो, यूरोपीय व्यक्ति हो। अब यहाँ पे क्या किया गया, देखो यहाँ पे यूरोपियन के पहले एन का यूज किया गया है। अब देखो यहाँ पे जब हम यूरोपियन लिखते हैं तो यहाँ पे ई यू है ना, लेकिन जब इसका हम हिंदी में प्रोनाउंसिएशन करते हैं, उच्चारण करते हैं, तो क्या होता है, यूरोपियन। तो ऐसे जब इसमें पहला हमारा लेटर क्या आ जाता है, या, यू लिखेंगे ना तो यू में पहला लेटर क्या आ जाता है, या। और या क्या है, हिंदी वर्णमाला में एक कॉन्सोनेंट है, मीन्स व्यंजन है। अब व्यंजन जब भी होता है तो आपको पता है वहाँ पे एन नहीं लगता है, ए लगता है। तो यहाँ पे एन की मिस्टेक है, एन नहीं आना चाहिए, क्या आएगा, A. You are a European. Next, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि give the synonyms of the following, निम्नलिखित वर्ड है ना, शब्दों के क्या करना है, सिनोनिम, पर्यायवाची लिखना है। तो पहला आपका दिया गया अटैक। अटैक का मतलब क्या होता है, आक्रमण। तो इसका जो सिनोनिम होगा वो क्या हो जाएगा, इन्वेजन। क्या हो जाएगा, इन्वेजन। इन्वेजन का मतलब भी आक्रमण होता है, I N V A S I O N. अगला क्या है, फियरलेस। फियरलेस का मतलब होता है निर्भीक या निडर, जिसके अंदर कोई भी डर ना हो। तो इसका क्या हो जाएगा, आपको पता है डेयरिंग है ना, साहसी, करेजियस, साहसी। नेक्स्ट क्या देखिए, give the antonyms of the following, निम्नलिखित वर्ड के एंटोनिम, विलोम लिखना है, उल्टा। तो एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना, तो आपको पता है इसका जो है उल्टा क्या हो जाएगा, डिनाई। डिनाई मतलब इनकार करना। अगला क्या है देखिए, अनस्किल्ड। अनस्किल्ड में से अन हटा दीजिए, स्किल्ड हो जाएगा, है ना। अनस्किल्ड मतलब अकुशल और स्किल्ड मतलब कुशल। या अगर आप ये नहीं लिखना चाहते हैं तो अनस्किल्ड का मतलब अकुशल और इसका उल्टा जब करेंगे तो ये एप्ट हो जाएगा, A P T apt. Apt मतलब भी कुशल होता है, एक्सपर्ट मतलब भी कुशल होता है। नेक्स्ट हमारा क्या कह रहा है क्वेश्चन देखिए, use the following in your own sentences to bring out the differences in their meanings. ये जो नीचे वर्ड लिखे गए हैं फेयर और एक ये भी फेयर, अब दोनों को हम फेयर पढ़ते हैं लेकिन इनके मीनिंग में कुछ डिफरेंस है, इनके अर्थ में कुछ अंतर है। तो इनको अपने सेंटेंस में ऐसे यूज करो, अपने वाक्य में ऐसे यूज करो कि इनका क्या मीन्स है, डिफरेंस क्या है मीन्स में, वो क्लियर हो जाए। तो इस फेयर का मतलब आपको पता है अच्छा भी होता है और मेला भी होता है। अब इस फेयर का मतलब किराया होता है, है ना, क्या होता है, किराया। तो आपको ऐसे सेंटेंस बनाने की जिसमें एक में ये फेयर आ जाए, एक में ए फेयर आ जाए।
तो चलिए देखते हैं इस फेयर का सेंटेंस क्या होगा। जैसे कहा जाए I went to the fair of Dussehra, मैं दशहरा का मेला देखने गया, तो ये फेयर हो जाएगा, उस सेंटेंस में यूज हो जाएगा। अगर हम इस फेयर का अर्थ मेला ना निकालें तो ऐसे ही बना सकते हैं ना कि योर वर्क is fair, तुम्हारा जो कार्य है बहुत अच्छा है। फेयर मतलब बहुत साफ है, साफ सुथरा, अच्छा है। इस फेयर का मतलब है किराया। जैसे कहा जाए the fare of the room is very high, इस कमरे का जो फेयर है, किराया है, बहुत ही हाई, बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे हमारा जो है दोनों फेयर का मीनिंग क्लियर हो जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा कि दोनों का मीनिंग अर्थ क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है give one word for the following expression. निम्नलिखित जो वाक्य दिया गया है, नीचे जो वाक्य लिखा गया है क्या, असेंबली ऑफ लिसनर्स, इसको एक वर्ड में, गिव वन वर्ड, एक वर्ड में इसका आंसर देना है। तो आपको पता है असेंबली ऑफ लिसनर्स का मतलब क्या होता है, श्रोताओं की सभा, सुनने वालों की सभा। तो इसको क्या बोलेंगे, ऑडियंस। क्या बोलेंगे, ऑडियंस। अगला क्या है, use any two of the following items और फ्रेजेस इन your sentences. नीचे आपको कुछ आइटम्स, कुछ फ्रेज दिए गए, जैसे an apple of discord at six and sevens, bring out, give up, ये फोर दिए गए। फोर में से यहाँ पे क्या कह रहा है कि किसी टू के दो आइटम्स को अपने सेंटेंस में यूज करना है, जिससे कि इनका जो मीन्स है, इनका मतलब जो है वो क्लियर हो जाए, स्पष्ट हो जाए। तो पहला क्या है, एन एप्पल ऑफ डिस्कार्ड, झगड़े की जड़। अब इसको सेंटेंस हम कैसे बना सकते हैं कि झगड़े की जड़, तो पहले इसका मीन्स लिखेंगे, क्या होगा, मीन्स होता है cause of dispute, cause of dispute. अब फिर सेंटेंस डालेंगे, तो सेंटेंस आप क्या राइट कर सकते हैं कि Kashmir is an apple of discord between India and Pakistan, यानी भारत और पाकिस्तान के बीच जो कश्मीर है वो झगड़े की जड़ है। अगला क्या है, at sixes and sevens. Sixes and sevens का मतलब होता है तितर बितर होना। तो आगे ब्रैकेट में इसका हम अर्थ क्या लिख लेंगे, टू बी स्कैटर्ड। क्या होता है, टू स्कैटर यानी इधर उधर बिखरना। तो अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सीइंग द पुलिस, यानी पुलिस को देखकर, द थीव्स, है ना, क्या हो जाएगा, went at sixes and sevens. या अगर आप इसको ऐसे ना कहना चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं कि due to Sinni's mischief I found my books at sixes and sevens, यानी सिन्नी की शरारत के कारण मैंने अपनी किताबें तितर बितर पाई। नेक्स्ट, ब्रिंग आउट का मतलब होता है प्रकाश में लाना। क्या होता है, प्रकाश में लाना। और दूसरा क्या है, गिव अप। गिव अप का मतलब होता है छोड़ देना, मतलब लीव। लीव का मतलब भी छोड़ना होता है, गिव अप का मतलब भी छोड़ना होता है। तो इसका सेंस आगे आपको क्या लिख देना है, लीव। ब्रिंग आउट का मतलब प्रकाश में लाना, है ना, टू फाइंड आउट यानी पता लगा लेना किसी का, प्रकाश में लाना। अब हमको क्या करना है, इन दोनों को अपने सेंटेंस में यूज करना है। जैसे कहा जाए the police, the police brought out the criminal, in his investigation. Police ने अपनी इन्वेस्टिगेशन में चोर को क्या किया, प्रकाश में ले लिया, जो क्रिमिनल था उसको प्रकाश में ले लिया, उसका पता लगा लिया। गिव अप का मतलब अभी आपने पढ़ा था लीव यानी छोड़ना, तो कैसे इसका यूज कर सकते हैं, गिव अप स्मोकिंग, धूम्रपान छोड़ दो, as it is injurious to health, क्योंकि ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो ये आपका दोनों का, सॉरी चारों का आइटम्स और फ्रेजेस का यूज़ हो चुका है, जबकि दो ही आपको करने हैं। अब अगला आपको देखो क्वेश्चन नंबर एक टेन यहाँ पे दिया जा रहा है कि translate the following into English, यानी निम्नलिखित जो कहानी है इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। क्या देखिए इसमें पहला हमारा सेंटेंस है, एक ईमानदार व्यक्ति सदैव न्याय व सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है। एक ईमानदार व्यक्ति, सॉरी यहाँ पे चेक कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर में कुछ डिफरेंस लग रहा है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर था और फोर के बाद क्वेश्चन नंबर फाइव आना चाहिए था। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डालने में थोड़ा मिस्टेक हुई है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि ईमानदार व्यक्ति सदैव न्याय व सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है। तो इसको हमें कैसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, an honest man always follow the path of justice and truthfulness या ट्रुथ। नेक्स्ट, वह हमेशा दूसरों की मदद करता है, he always helps others. Next, वह सादा जीवन उच्च विचार में विश्वास रखता है, तो he believes in simple living and high thinking. उसे किसी से भय नहीं रहता है, he is not feared of anyone, उसे किसी से भय नहीं रहता है। नेक्स्ट, वह अच्छे लोगों का ही अनुसरण करता है, he follows the good people. Next, उसके लिए ईमानदारी ही सर्वोत्तम नीति है, for him honesty is the best policy. तो स्टूडेंट्स, ये हमारी स्टोरी भी कंप्लीट हो चुकी है। सारे जितने भी हमारे क्वेश्चंस थे इस Grammar section में सारे कंप्लीट हो चुके हैं और आप लोग इनको अच्छे से तैयार कर लीजिए, एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं।